Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स देखिए हमारी Balcony के स्टैंड बनकर आ चुके हैं और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ स्टैंड देखकर, क्योंकि मुझे Balcony में साफ़ सफाई करने में बहुत दिक्कत होती थी। गमलों के नीचे से पानी निकलता नहीं था बिल्कुल भी एक बार जाने के बाद, और स्टैंड बनने के बाद बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो स्टैंड देखिए हमारे काफ़ी भारी वेट के हैं, तो कितना इनका वेट है और किस प्राइस में हमने बनवाए हैं और कितने के ये हमें पड़े हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस video में मिल जाएगी। इसलिए video को आप पूरा ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए, और video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और Share करें, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। तो फ्रेंड्स हमारे स्टैंड देखिए हमने ये पत्ती वाले स्टैंड बनवाए हैं। तो इसमें दो तरह के स्टैंड बनते हैं, एक पाइप वाले बनते हैं और एक पत्ती वाले बनते हैं। तो पाइप वाले अगर हम स्टैंड बनवाते हैं तो उनका बीच में से मुड़ने का डर रहता है। अगर हम इतना भारी वज़न उनके ऊपर रखेंगे तो मुड़ने का कई बार डर रहता है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके की ये पत्ती वाले स्टैंड बनवाने हैं। अगर पत्ती वाले स्टैंड हमारे बहुत अच्छे होते हैं। और यहाँ पर देखिए हमने इनकी हाइट जो है वो नीचे से सिक्स इंच की रखवाई है, ऊपर से चौड़ाई इनकी नौ इंच है और नीचे से लंबाई इनकी सिक्स इंच है। तो नौ इंच की चौड़ाई देखिए यहाँ से काफ़ी थी, क्योंकि फिर हमारी Balcony में थोड़ा स्पेस भी बचना चाहिए। अगर हम थोड़ा और चौड़ा इन्हें बनवा लेते तो फिर Balcony में ज़्यादा जगह नहीं बचने वाली थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मेरे सभी स्टैंड रखे हुए हैं और एक स्टैंड हमने ये इस तरीके का बनवाया है। तो ये वाला स्टैंड जो है मेरा देखिए नीचे की साइड से दो परत हमने इसमें बनवाई है, इधर एक साइड से इधर, और इसी तरीके से इसमें देखिए ऊपर की साइड इधर की साइड दो परत बनवाई है। ये देखिए आप इधर की साइड। तो ये वाला स्टैंड बहुत ही अच्छा हमें लगा था, हमने इस नेट पे सर्च किया था, इसका डिज़ाइन हमें बहुत अच्छा लगा था, क्योंकि इस पर हम अगर हैंगिंग बास्केट वाले सभी प्लांट रखेंगे तो ऐसे नीचे की साइड देखिए आप मतलब जो हैंगिंग वाले होते हैं नीचे की साइड लटकते हैं प्लांट तो बहुत सुंदर लगते हैं। और हम इस पे ऐसे छोटे-छोटे पोट भी रखकर सुंदर अपनी Balcony को और ज़्यादा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स इससे आपको भी कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। इस तरीके के अगर आप स्टैंड अपनी Balcony के लिए बनवाना चाहते हैं तो इसकी हाइट देखिए आप फाइव फीट की है, पूरी हाइट जो है इसकी फाइव फीट की है। और इसमें हमारा मतलब हाथ भी बहुत अच्छे से चला जाएगा पानी डालने के लिए प्लांट्स में, या फिर कुछ भी साफ़ सफाई करने के लिए भी प्लांट्स की हाथ भी बहुत अच्छे से चला जाएगा। तो ये पूरा देखिए आप इस तरीके से दिखता है। और यहाँ पर हमने कुछ स्टैंड लगवा भी दिए हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी पूरी Balcony के स्टैंड का वज़न हुआ है थ्री पॉइंट फिफ्टी के जी और सिक्सटी टू पर के जी के हिसाब से हमने इनके ट्वेंटी थाउ ट्वेंटी थ्री थाउजेंड बिल मतलब इनका पे किया है। तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड इसलिए हुआ था क्योंकि स्टैंड पर देखिए पेंट करने से पहले हमें प्राइमर भी करवाना होता है। तो प्राइमर के भी और पेंट के भी सभी का हमें मिला के उन्होंने ट्वेंटी थ्री थाउजेंड बोला था। तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे कुल हमारे ये पड़े हैं। तो पेंट आप एक बार प्राइमर भी करवाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम प्राइमर नहीं करवाएंगे तो इस हमारे स्टैंड पर जंग लग जाएगा। तो आपको करना क्या है, प्राइमर आप करवा लीजिए, कलर आप अपने पसंद से कोई भी करवा सकते हैं। तो हमने देखिए इन पर ब्लैक कलर करवाया है, आप कोई भी रेड कलर भी करवा सकते हैं, वाइट भी, तो अपनी वो तो अपनी पसंद होती है। तो हमने तो ब्लैक कलर करवाया है। और इस तरीके से देखिए हमारे हमने ये जो लंबे वाले स्टैंड है हमने दो बनवाए हैं, सीढ़ी टाइप के हैं और बहुत ही सुंदर सा लुक इनका आया हुआ है। Balcony में रखने के बाद एक हमने इस पिलर के पास रखा है अपने और एक दूसरे पिलर के पास। तो इस तरीके से देखिए ये दिखाई दे रहे हैं और इन पर हमने ये सभी प्लांट भी रख दिए हैं, डेकोरेट कर दिए हैं। तो ये सभी प्लांट हमारे इंडोर प्लांट ही है। देखिए नीचे की साइड लटक रहे हैं तो बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो इस तरीके से आपको भी आइडिया हो जाएगा अगर आप भी डेकोरेट के लिए अपनी Balcony के लिए स्टैंड बनवाना चाहते हैं तो। तो देखिए स्टैंड बनवाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। सबसे पहली बात तो यही है कि गमले रखे हुए भी सुंदर लगेंगे और दूसरी बात है कि सफाई बहुत अच्छे से हो जाती है। तो इनके स्टैंड के नीचे से देखिए पानी अगर गिर जाता है तो पानी भी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगा और मिट्टी वगैरह जैसे हम पानी डालते हैं स्प्रे करके तो मिट्टी भी कई बार निकल ही जाती है। तो इनके नीचे से देखिए आप सफाई बहुत अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि इस इनकी नीचे से जो हाइट है वो सिक्स इंच है, सिक्स इंच की हमने हाइट रखवाई है इनकी। तो देखिए आप कितने अच्छे से बिल्कुल साफ़ आपको क्लीन दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से यहाँ की जो हमारी Balcony की जगह है ये गोलाई में करके है, तो यहाँ का एक स्टैंड हमने ये गोलाई में करके थोड़ा बनवाया है। तो देखिए आप पूरी Balcony बहुत अच्छे से लगी है और डेकोरेट करने के बाद। तो फ्रेंड्स आपको हमारी Balcony कैसी लगी और ये स्टैंड हमारे कैसे लगे डेकोरेट करने के बाद आप हमें बताएं ज़रूर कमेंट बॉक्स में। हमें तो बहुत सुंदर सा लुक अब डेकोरेट होने के बाद बहुत सुंदर सा लुक आया है हमारी Balcony में। पहले देखिए हमारे सभी गमले सब नीचे की साइड रखे हुए थे तो इतना ज़्यादा सब सुंदर भी नहीं लग रहा था देखने में, और अभी देखिए चारों साइड से बहुत सुंदर सा लुक सा आया है, मतलब खिले हुए से दिखाई दे रहे हैं सभी गमले भी और प्लांट्स भी। ऐसा लग रहा है मानो आज ही Balcony बिल्कुल दोबारा से डेकोरेट हुई हो। हमें बहुत सुंदर और बहुत ज़्यादा खुशी भी हुई है अपने स्टैंड देखकर, क्योंकि जो प्लांट्स लवर होते हैं उन्हें प्लांट्स और स्टैंड ये ये सब चीज़ें देखकर ज़्यादा खुशी होती है अकॉर्डिंग किसी और चीज़ों के। तो देखिए यहाँ पर ये भी हमारे इंडोर प्लांट ही हैं, मनी प्लांट्स देखिए हमारे कितने अच्छे से ग्रोथ हो रखी है।
और टर्टल वाइन देखिए आप कैसे फैल रखी है। तो टर्टल वाइन बहुत फैलती है, ये हम अभी इसी सीज़न में लेके आए थे, कटिंग से हमने लगाई थी। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही, बाय बाय।